कि प्रेटली फ्रेंड स्वागत्त करती हूं अपने चैनल में तो आज मैं एक बिल्कुल इफ्रेंट वीडियो लेके आए रहा है तो एध मेल कुझर लेका ही हूं अब प्रोड़क्त नहीं लिए हैं मैंने इस लूप करने के लिए और आप देख सकते हैं मेरे इस लूप को और मैंने रफली अपना बाल को रफली जुड़ा बढा लिया है यह देखें तनी गर्मी पड़ रही है कि कुछ भी मतलब अच्छा नहीं लगता है कि बाल खुले और इत तो गाइज यहां पर मैं आपको वोईश ओफर दूँगी क्योंकि पंके के आवाज बहुत ज़्यादा हो रही थी तो उसकी वज़े से मैं मुझे आपको वोईश ओफर देनी पड़ेगी तो मैंने सबसे पहले यह सिंपल का मोस्चुराइजर ले लिया और इससे मुझे अ अंदर मैंने प्राइमर लगा रही हूं यह तो मैंने अच्छे से इसको लगा लिया अब मैं इसमय से फांडेशन ले ले रही हो और डॉट करके मैं पूरे चहरे पर लगा लोंगी जैसे आप देख सकते हैं इस तरी इस से इस तरीके से लगाने से यहां पर यह कॉंडोर व मुझे थोड़ा प्रेशान कर रही थी तो ये देखे कितने अच्छे से ब्लेंड हो रहा है आपको पहले beauty blender को अच्छे से धो लेना है या फिर उसको पानी में डालके फुला लेना है तो इससे आपको अच्छी तरीके से blending करने में वो सायता मिलेगी और ये देख सकते हैं मैंने लगाया है आँखों के नीचे में एक बार और लगाऊंगी concealer के रूप में तो ये देखे मैंने इसको लगा लिया है तो इससे मेरा थोड़े से नीचे के dark circle जो है वो कम दिखाए देंगे तो ये देखे अब मैं जो है compact powder ले लिया है ये इसका भी review आपको मेरे channel पर मिल जाएगा अगर आप देखना चाहो तो देख सकते हैं और पिछे से voice आ रही है उसके लिए guys very sorry guys यहाँ पर मैंने compact powder से अपना foundation set कर लिया है बिल्कुल light effect ही मैंने अपना foundation लगाया है अब मैं यहाँ पर eyebrow pencil लेकर अपने eyebrow set कर लूँगी यहाँ पर brush करना बहुत ज़रूर है अपकी eyebrow set करने पर off camera करके मैं अपनी दूसरी eyebrow भी fill कर लूँगी तो यह देखिए मैं दिखा रही हूँ difference तो यह देखिए मैंने इस इस beauty का एक palette लिया है अब प्लस लगांगा तो यह देखो मैं उंगली से ही इसमें अपनी eyebrow आइबरो नी इख पर लगा रही हूँ और यह आईज यहाँ पर मैंने highlighter लगा लिया है हाथ से ही और Nicholas भी मैं अभी लगाँगी तो यह मैं ब्लस लगा रही हूँ दोब अपने हाथों से लिए हैं तो से ही कल लिए और मैंने इसको सेड लिया है पहले में काजल और घ्रिण लगा रहे थी लेकिन मेरा मैटारी कुछे हैं उसी अभी मेक नहीं। आए दो मेटाम का यह पिकिए एतना मेंहीं बिर्लाइट में गा स्टेक हो जाती है बोलने में तो मैंने अब हाफ आइज में मैं यहाँ पर ग्रीन काजल लगा रही हूं और यह थोड़ा डीप डीप नहीं लगाऊंगे बिल्कुल लाइट लाइट हलका सा कि बस तो हलका सा लुक आए कि हाँ काजल लगाया हुआ है मैंने ठीक है तो अम मैं पर इसका ही हाई मस्कारा ले रही हो और ये मैं अपनी आइज पर लगा रही हूं इससे भी आपको की आइज जो है वोल्म नाइज हो जाती है बहुत हैवी से दिखती है कि हां मतलब कुछ हलका सा मतलब मेकप किया है आपने और इसका भी आपको रिव्यू मेरे चैनल पर मिल जाएगा इससे पहले आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अगर मैं मैंने यहां पर मेवलीन की सोरी मेवलीन की लिपिस्टिक ली है तो आप देख सकते हैं मेरा पूरा लुक कितना सांदार निक फिर में लड़े खुराइब।